चंदोली जनपत के नोगड में अखिल भारती राठोर साहू समाज के वैनर तले मनाई गई महात्मा गांधी जी के एक तर्वे पुड़े तिती इस पुड़े तिती कारेक्रम में सोन भद्र के भाजपा सांसद मुक्य तिती के रूप में मौजूद रहे जबकि विश्ष्ट अतिती के रूप में जैकिसन साहूपूर केवरेट मत्रि खादी गराम द्योग तथा साहू समाज के परदेश अध्याची भी मौजूद रहे इस दोरान मौजूद सभा को सम्भूदित करते हुए उन्होंने कहा कि देश को स्वत्म कत्राने में महात्मा गांधी जी का बहुत बढ़ा योगदान रहा और भामा साह जी का भी काफी योगदान रहा लेकिन आजादी के बाद से अभी तक साहू समाज को परद्छित किया कई प्रदेशों से और कई जीलों से लोग यहां कठा हुए थे जिसमें मुक्तिती बनाया गया था और उनके विकास के लिए उनके एकटा के लिए उनके चाहे आरच्छड के लिए या उनके परत्निधित करने के लिए राजनीती में चाहे ओजिला पंचायत का हो मिधान अबाका हो जो भी हो सकेगा अपने मैं राश्टी अधिक्ष्यवारता करूंगा कि यह समाज को आगे बढ़ाने के लिए हर जगा प्रत्निधित किया जा इसा है कि महत्मा गांदी जी की पुनितिती भी आज है और महत्मा गांदी जी हमारे सहु समाज से ही थी तो राजनीत भॉInd work सपाहो बस्पाहो भाज्पाहो हमें जो सुनियोजी तरीके से और हमारे हक के हिसाब से और होट भागी दारी के हिसाब से सीट हमें देगा हम उसके साथ था मेरा मान्ना है हक मांगके नहीं मिलेगा हक दुशadowार पढ़ेगा इसलिए कारिक्रम लगातार इस जीले में और अनेत्र जुलों पे चलाए जा रहा है तेली विरादरी को अखिल भारतिये साहु राठोर महासभा के बैनर तले एक कत्रित किया जा रहा है और इसी का एक कारक्यम था जो मुगल सरा से चल गयर के मुगल सरा कारक्यम को रूप रेका देते हुए रत्यात्रा के साथ हम जो पिछड़ा है उस पर हम अपना कुछ प्रकाश जालने आए थे हैं अ कर दो